कि अधाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीड पाफ लियो उसका समय याने की चौके मारने का मौका मौके का लाव उठाना होगा बल्ले बाज अच्छी एफ है और बढ़िया थोग एक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में फिल्डर की अच्छी एफ है और बढ़िया थोगा इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात सही ठकाने पर गेम बल्लो बास खामोश यहां तो क्राउड में भी हेलमेट बटवाने पड़ेंगे एक और गेम गई है स्टैंज में फूची दूर गई है रॉकेट की ज़रा पाउंडरी से थोड़ा पहले ही पड़ा टपा मिलेगा चौका कर दो में निए तो कर रहे हैं यह सोच रहे हैं यह कैचिंग की पहली विएたい है गेंदबास गेणा अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बैक टो बेसिक्स बोलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुंकिन है मेरे दोस्ते यूटिफुली स्ट्रक जबर्दस शॉर्ट डाउन दा ग्राउंड दे कर जाएगा चौका तर्शकों को भी ऐसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी ना लाइन पर कंट्रोल ना लेंथ पर नियांत्रण ये था आमंत्रण पिटाई गे लिया कर देखने को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की गेंद बाजी में ज़्यादा धार नजर आ नहीं रही अगर टीम को वापसी कर रही है तो कुछ बदलना होगा इस मौके को चौके में किया तद्दील और दोगिया समा विकेट की है तलाश ओफ स्पिनर को दी गई है गेंद क्या वो विकेट चटका पाएंगे मैदान पर नए है जनाब ये पैविलियन से सेट होकर आएंगे चौके से चुरुआत फ्लॉग कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शाक चौका तर्शकों को भी ऐसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी अच्छे रिदम को प्राप्त ही नहीं कर पा रहे है इस पेल में गेंदबास बड़िया फील्डिंग बल्लेबास के पास रन लेने का मौकन है सटी गेंड डॉट गेंड दोनों खिलाडियों की बीच में अच्छा तालमेल अच्छी साजेदारी पनप रही है इसा लगता है चार का पहाडा पढ़ रहे हैं बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ एक बहुत ही महगा और साधारन ओवर कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फिल्डिंग यूनिट बनले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश सटीक लाइन सटीक लेंथ कठिन सवाल बनले बास के पास नहीं था जवाब फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो ओवर स्टेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बाल नो बाल बिसाइड की है अंपार और फ्लीस पे खड़े बनले बास के लिए है अब ये फ्री हेट हवा में है शॉर्ट फील्डरों को छोड़ो दर्शतों को भी नहीं लगेगी हवाग सेडियम के बाहर ठेरा वाव ड्राइव है ये वाड़ विकेज फिल्ला कर रहे थे इंतजार गेन गई उनकी जोली में बल्ले बास गया पैविलियन के तरफ पुछले करम के बल्ले बास को उपर भेजना क्या सवालों के जवाब पूछने वाले हैं देखते हैं आज फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं ओवर की आखरी गेंद देख कर गई है चौका एक और ओवर की समापती और समय है बोलिंग में चेंज कर लेकिन बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आकमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा स्टैंज में फील्डर नहीं होते वहीं से मंगवा लीजिए क्योंकि मिलेंगे चेंज खराब टाइमिंग गेंधवा में फील्डर नूचे वह वह कैच है जो बहुत सारे फील्डर चूप जाते हैं लेकिन ये खिलाडी नहीं ये फील्डर नहीं जबर्दस्ट कैच जान की बाजी लगा दी यहां पर ऐसी थी वो डाइव लेकिन चौका रोका है डेफिनिटली बढ़ी आगे कोई रन में इस बाद बड़े शॉट का फ्रेयास फील्डिंग यूनिट का बड़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बास को रखा है खामोश इकॉर्ट डॉट गेंद ये गेंद गई है स्टैंस के पार बहुत दूर छे रन कमाल का शॉट आखरी गेंद पर छे लगा कर फैरवल सा कर दिया है गेंद बास का ओवर की समापती नाओ ओवर टू ते नेक्स बोलर बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आकरमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा इसे कहते हैं बडिया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं सटी गेंद डॉट गेंद इस बाल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुमकिन हमेरे दोस्त फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्ले बास का अदबुल अव विश्वस में ये शॉट इस बल्ले बास का क्या कमाल का शॉट है ये बास बास का अब अव्ज बास मर्ट पिचल पोफिट शॉट सबका बढ़िया प्रदर्शन ये 24 कैरेट खरा सोना में एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं क्या चुस्ती क्या मुस्तैदी क्या फुर्टी जान जोग दिया इस फिल्डर ने कमाड एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की टीम पर आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बाज को क्योंकि रन आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं केंद बाज के लिए थोड़ा मेहंगा ओवर्पतीत होता है लेक्स्पिनर के हाथ में है गेंद क्या फसा पाएंगे बैक्स्पिन को गेंद को हलके से धकेला है मिर्ड विकेट के रीजिन में फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के ऊपर बैट्समेन की गलती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट फ़ड़ा सा इंको संभल के खेलना होगा और कोशिश करनी होगी कि अंथ तक ये नाबाद रहें पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास सही ठिकाने पर गेन बल्ले बास खामोश बल्ला तो बहुत जोर से घुमाया लेकिन गेंद नहीं सिरफ हवा से हुआ संपर्क हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास विकेट की है तलाश ओफ्स्पिनर को दी गई है गेंद क्या वो विकेट चटका पाएंगे बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश स्माश्ट जबर्दस शोट है ये गेंद बास के चटके चुड़ा दिये चटका चड़ दिया हवा में खेला ये शोट खाली स्थान को किया टारगेट हाथे में जुडे चार रहा है तौ और ये गई चार के पाफ समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का ठाइम चार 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 है ट्रिक और फोर्स चे नहीं आठ नहीं दस रंग दीजे इस शॉट को इतनी दूर गई है कितना भी बड़ा मैदान क्यों नहों इस शॉट पे तो चे मिलेंगे बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोर आप बल्ले बाज उने इस मौके को चौके में किया तबदील और गोगिया समा कि अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर अंपायर के लिए बड़ा असान फैसिल नॉट आउट का इशारी रन अप महीं थोड़ी सी गड़बड थी कर गए थोड़ा सा ओवर स्टेप एक्स्ट्रा रन और एक्स्ट्रा गेन मिलेगी बल्ले बाजी टीम के बोलर का नुकसान बल्ले बाज का फाइदा अंपायर ने सिगनल की है फ्री हिट इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त बल्ले बाज को थोड़ा क्रैम्प किया एक और डॉट बॉल गेंद बाज की इस बॉल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुमकिन है मेरे दोस्त सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी गेंद पहले आई बल्ला बाद में समस्या अपने साथ लाई ये गेंद फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर नया बल्लेबास प्रीज पर और नया काम करना होगा स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बढ़ाना होगा हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बिट्वीन दा विकेट्स जब जब विकेट की हो तलाश तो गें थमा दीजिए अपने लेक्स पिनर को इस गौन शुरुवात को अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप्ट एंड बढ़िया पक्राद कैच बल्लेबास जी क्रम ने खासी उठा पटक लोर ओडर बल्लेबास को टॉप ओडर में भेजना क्या बैटिंग ओडर को लंबा करना चाहते हैं क्रिकेट में तो आपको मिलेंगे नहीं खाते में किये हैं चार रंजमा जबरदस शॉट से की है शुरुआ बल्लेबास ने खाया है चकमा लेकिन कैच चमक गए है विकेट कीपर तीसरे अंपायर का रुख किया है यहां पर बल्लेबास को सुरक्षित घोशित किया गया है वहां है आशा कीपर के खाते में निराशा बढ़ी आगें कोई रन नहीं बॉल को अपने तकाने दिया हलका सा किया पुश टेकनिकली परफेक्ट एक और डॉट गें अब दबाव बढ़ता हुआ बल्लेबासी की ठीम पर डॉट बॉल के साथ ओवर हुआ समा चलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कारनामा करते हैं ये गेंदबास एक और एक ग्यारा होते हैं ये फील्डिंग यूनेट ने बता दिया है और पोजिशन को आसानी से रन लेने ही नहीं दे रहें सही ठीकाने पर गेंद बल्ले बास खामोश अब विश्वस में अध्वित्य फील्डिंग का प्रदर्शन ख्राउड अपने फीट पर चतुराई से की है गेंदबाजी बल्ले बास को रखता है खामोश एक और डॉट गेंड बहुत आसान सा ये रन आउट और चमक गई हैं स्टंप्स कि नामुम्किन से दिखने वाले कैच को मुम्किन बनाया फील्डर ने जबर्दस ग्राउंड कवरेच बढ़िया पकड़ा कैच सटी गेंदबाजी बल्ले बास को मतलब समझाया शून्य का टीम में कुछ प्लाइन किया है और उस प्लाइन का हिस्सा है ये फिल्लॉडर में बैटिंग करते नहीं है अमूमन लेकित आज यहां भेजा गया है इनके विकेट की है तलाश और स्पिनर को दी गई है गेंद क्या वो विकेट चटका पाएंगे सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को हलकी सीती खता और नहीं खुला खाता लुकुल साधारन बल्लेबासी गिफ इस नंबर पे बैटिंग करते हुए देखते नहीं है हम इनको खैराज इनको बेसिक्स के साथ जुड़े रहना होगा लंबी पारी खेलनी होगा इनिंग्स को शुरू करने का इस से बहतर तरीका हो ही नहीं साथ सबका बढ़िया प्रदर्शन फील्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है बल्लेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश चतुराई भरा मिश्रन गेंदबास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोरबोर भी बूम विजली की तरह कौन है इनके पैर और जड़ दिया है एक और चौका स्टाइलश ओवर की आखरी गेंदे कर गई है चौका इस गेंद के साथ हुआ ओवर समाई कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं सटी गेंद डॉट गेंद इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात अब यहां तो भगने की भी जरूरत नहीं भागे शाली की दुरघटना नहीं घटी सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल पल्ले बास के पास नहीं था जवाब प्राकिंग शॉट दस अगों किया फील्डर में तब्दील इस शॉट ने लूटी वहवाई तो वो तूफान से पहले की शांती ही भी छे लगाया बन लिवाज में स्लाम अवा में गेंद को भेजा है और फूर भेजा है ये देख जाएगी आधा दर्दन रन गेंद को स्टैंज में पहुंचाया बोलर को कहा टाटा बाए बाए आपका ओवर समा बहुत महंगा ओवर और महंगा ही पड़ेगा ये गेंद बाजी यूनिट को फूरती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो असा लगा जैसे गेंद गाया भी हो गई हो क्योंकि बल्ले से तो हाओ ना में टाइम बेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बेट्वीन दविकेट्स ये गेंद गई है दूर को सो दूर देकर जाएगी छेरान वील्डर भी सरफ पीछे मुड़कर देखेंगे छेरान खातें नहीं हर डौट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ कहने को तो छेरन है लेकिन लंबाई देके शॉट की तो मिलने चाहिए आठिया दस गोल की समाफ़ती इस से बहतरीन अंदाज में संभव नहीं छेरन जोड़ दीजिए बल्लेबाजी टीम के लिए एक बढ़िया होगा गोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आकमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा उची तो बहुत गई है लेकिन जैदा दूर नहीं सही जज्जमेंट का सही नतीजा बढ़िया कैच एक और सफलता काम मुश्किल है तब ही तो करने हैं। कि योग्य है और ऐसा नहीं कि पहले फोन ही पाया है तो फिर आज करनी होगी जबतस बल्ले बाजी अगर इस मुकाबले को जीता है। बल्ले बाजी टीम यह फैसला को लिया है कि तॉप और अब बल्ले बाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बाज की। साइड में बदलाव केंद बाजी करने का किया है फैसला। बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रंग बटोरा बल्ले बाजो में। विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में। अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति है। एक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में। गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बल्ले बाज को और चारों खाने चित। थोड़ा सा काम करना पड़ेगा अपने ताल मेल पर क्योंकि ये है रन आप। एक और नूबाज। ये एक्स्ट्राज बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को। अच्छा मौका है बल्ले बाज। में बल्ले बाज आया है क्रीस पर अब उमीद है कि ये टीम की उमीदों पे खरा उतरेगा। मुफ्त की गें थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए। चौका चौका लगा नहीं पाए। दो-दो हाथ करने की मंच्छा से आये हैं मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम। चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास। आखरी गेंद पर सिंगल यानि की स्ट्राइक रखेंगे अपने पास, ओवर समा। आज सिर्फ रफ्तार की बात होगी, विपक्षी टीम ने ये तै किया है। विल बी टेस्टे, विद पेस। पिछ में थोड़ी सी मदद मौझूद है और गेंद बास के हाथ में रिवर्स विंग का जादू है बढ़िया गेंद बास। बल्ले बाजी की टेक्सबुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब। फील्डरों गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रोग। गती में मिश्रण के साथ चक्मा देने का किया है प्रयास। भाग के तो पहुँचे नहीं क्रीज तक रन आउट करार दिये गए अब पैविलियन तक। अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है। फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो। क्विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में। सटीक त्रो डिरेक्ट हिट बल्ले बाज खत्रे में। फील्डर का बढ़िया थ्रो एक तंस तंस के उपर। गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारत ही हैं। अच्छी गेंद को स्विंग करवाया। बल्ले बाज ने आगी की तरफ पैर। आज लगता है तूफान आने वाला है एक पेस बूलर गया तो उससे बहतरीम गेंद बाजी के लिए आया। बढ़िया गेंद कोई रन नहीं। वापिस फैका गेंद को स्टंप्स की तरफ टरेक्ट हेड बढ़िया फील्ड है। एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं। फिल्डर की अच्छी है तो और बढ़िया थोगी। एक्षन में ज्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंद की गती में परिवर थी। फ्लूर वान। अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती। अच्छी रिवर स्विंग मिली इस गेंद पर। बढ़िया गेंद को दिया है सम्मान, बैट पैड साथ में बढ़िया है डिफेंस। बल्ले बास को मौका दिया नहीं की वो रन बटोर सकें, शांदार गेंद बाजी। आज लगता है तूफान आने वाला है, एक पेस बूलर गया तो उससे बहतरी इम गेंद बाजी के लिए आया। खोट, जहां था फील्डर वहीं थमाया कैच। तौफे में दे गए अपनी विकेट, अगर मैंने ऐसा थी। अब कोशिश करनी है इमको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी ताख। चेंज ओफ पेस, गती में परिवर्तन, फ्लोर गेंद। स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर डिरेक्ट है। इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात। स्लॉग, फूब सूरत टाइमिंग, जबर्दाश शॉट। गेंदबाज को छताया, छता लगाया। अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा। खास है ये गेंदबाज, रिवर्स स्विंग कराने में माहिर है ये गेंदबाज। सही ठिकाने पर गेंद, बल्लेबाज खामोश। सटीक लाइन, सटीक लेंथ, कठिन सवाल बल्लेबाज के पास नहीं था जवाब। इस समझ बूच के छुबाकर डाली ये स्लोर गेंद, गेंद पर सिंगल यानि की स्ट्राइक रखेंगे अपने पास, ओवर्स समा। आज लगता है तूफान आने वाला है, एक पेस बूलर गया तो उससे बहतरीन गेंदबाजी के लिए आया। हाँ और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया, बढ़िया रानिंग बिट्वीन दविकेट्स। चीते को बीचे छोड़ दे, इतनी तेज भागा ये बल्ले बास। पिछ में थोड़ी सी मदद मौझूद है और गेंदबाज के हाथ में रिवर्स विंग का जादू है, बढ़िया गेंदबाजी। बढ़िया जजज्ज्मेंट तेज रणिंग बढ़िया रन बटोर आप बल्ले बासूने। एक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में घडिया स्लो वन हैंड की रॉकेट आम है इस फील्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वालक प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में फील्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थो मुश्किल से एक डेर स्टम दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना बून बून से गागर भरता है सिंगल के सार रनों में इजाफा और आज लगता है तूफान आने वाला है एक पेस बूलर गया तो उससे बहतरी गेंद बाजी के लिए आया फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फिल्डिंग यूनिट बढ़िया गेंद कोई रन नहीं गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बल्ले बास को और चारो खाने चित दिशा खराब तो दशा खराब दिशा ही इन गेंद है वाइड के जरीए एक अत्रिक्त रन है चेंज ओफ पेज गती में परिवर्तन फ्लोर गेंद हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ थोड़ा सा हिले थोड़ा सा डूले और गेज को लेक्स साइड की तरफ पिंपोंट एकुरेसी लेजर गाइड मिसाइल जैसा थ्रोर डिरेक्ट हिट अच्छी रिवर्स विंग मिली इस गेंद पर फीलर का बढ़िया थ्रोर एक दंस तंस के उपर एक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में अरिया स्लो वन हैंड की अंडस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति बून बून से गागर भरता है सिंगल के साथ रनों में इजाफा और की समा ये है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बास चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास बैक स्पिन पे नजर डालिये चतुर गेंद बास सटीक ट्रो डिरेक्ट हेट बल्ले बास खत्रे में सटीक गेंद डॉट गेंद हवा में तेज जरूर थी लेके मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खास्पा हाँ ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बिट्वीन दविकेट्स फ्लिपर डाली टेजी से अंदर बल्ले बास संकट में वापिस फैका गेंद को स्टम्स की तरफ टरेक्ट हिट बढ़िया फिल्ड है तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर डिरेक्ट है बून बून से गागर भरता है सिंगल के साथ रनों में इदाफा और किसम चुलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कारनामा करते हैं ये गेंद बास बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश एक और डॉट गेंज अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बासी की टीम पर चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास थामोश ये खामोश ये वे लिए हुआ प्रहं परर बास बास प्राप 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 जब बढ़ से जड़ बल्ले घरल बास बास निक्चा पर्फेक्ट शॉट और इसे कहूंगा मैं रॉक्स चतुर है गेंदबाज दूसरे से छकाया बल्लेबाज को मुश्किल से एक डेड़ स्टम दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना बल्लेबाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबाज की दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस जब वो हो पाएगी आज रॉकेट आम है इस फील्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है इस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन पिन प्यूइंट एक्यूरेसी लेजर गाइड़र गाइड जैसा त्रोड डिरेक्ट हिट आप आप अधार प्रुति फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो बून बून से गागर भरता है सिंगल के साथ रनों में इजाफा ओवर किसमा जाना काई ये जोर से बरसा दियाने की प्रेदा टकी को ताफ बारिश ने डाला है खेल में खलल अब उम्मीद ये है कि जब बारिश रुकेगी तो पिछ पे कुछ ज़्यादा प्रभाव हुआ ना हो चुनौतियां बढ़ गई है और अन्फिलम पर डकवर्थ लूइस ने इस मुकाबले को महा मुकाबले में कर दिया है तब्दील टार्गेट को बढ़ा दिया है दबाव में डाल दिया है बल्ले बाजो को अब ओल फॉर नाथिंग फोर्ज औन सिक्सेज बड़े शॉट्स का धाइं बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है फ्री हूं डिलिवरी देकल देना है कैच दूसरी छोटे लगाता विकेट स्किर्टी जा रही है ये नई बल्ले बाज है क्रीज पर तो ये इनको कोशिश करनी है कि क्रीज पर डटे रहें जमे रहें कुछ नया करने का प्रयास है साइट चेंज करने का सिगनल दिया अंपारी है गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारत ही है अच्छी गेंद को स्विंग करवाएं हाँ और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बिट्वीन दे विकेट्स विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी घती में मिश्रन के साथ चक्मा देने का किया है प्रयास अच्छी स्लोर लाइग अब डाइमेंग संकट के बाज़र नहीं ग्रेट कैच अपने शॉट से निराश जरूर है क्योंकि पकड़ा गया है कैच कमाल की गेंद बाजी वान मोर बैट्समेंग डिसमेस्ट मिडल ओडर का बल्ले बाज अब गैदान पर है और उमीद यही है नियंत्रम प्रदान करेंगे वो अपनी टीम को स्मैक कदमों का बहतुरी में इस्तमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा तक इस छटके की गूंज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंद बाज को आखरी गेंद छे रान एक और ओवर के समापती और समय है बोलिंग में चेंज का समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ सूबर दूसरा फिल लगी अच्छी है और बढ़िया थोग इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बल्लेबास को आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक्मक अंदाज में खेला बल्लेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश फड़ा मीचे की तरफ रही है गेन चतुराई वाली बोलिंग गेंदबास की अगेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमार तॉप बोलर की ये है तॉप स्पिन पिक्चर परफेक्ट शॉट तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास रॉकेट आम है इस फिल्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है आखरी गेंद एक रन ऊवर समार्ण लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद मिश्रन का अच्छा प्रयोग गूगली का गया इस्तमाल सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बास खामोश बढ़िया गूगली लेकिन पढ़ लेता मैं शायद क्योंकि वस बाउट टो गोल एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं रिस पोजीशन में बदलाव बाक अफ़ गेंद डाली गूगली गेंद पिन पॉइंट एक्यूरेसी लेजर गाइडेड मिसाइल जैसा थ्रोड डिरेक्ट हिट ये गूगली डाल दी गेंद बास ने मुश्किल से एक डेर स्टम दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना हवा में थोड़ी तेज है फिलिपर ये गेंद है एक और साधारन सी कोशिश एक बार फिर वाइड एक और एक्स्ट्रा फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं पर बैक्स्पिन पर नजर डालिये चतुर गेंद बास आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मकंदाज में खेला वापिस फैका गेंद को स्टंप्स की तरफ टरेक्ट हेट बढ़िया फिल्ड आखरी गेंद एक रन वर्समाद समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉफ स्पिनर की खासबा इसे कहते हैं बाउंसर्स का भी बिग डैडी थोड़ा सा स्मेल कीजे लेदर को बढ़िया गेंद कोई रन नहीं खासा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉफ स्पिन का किया है इस्तमाद बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग अड़िया रंग बटोरा बल्ले बाज उन्ग सूप अब दूसरा चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला ग्रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बल्ले बाज को इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन हमेरे दोस्त यह दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बाज को अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति चतुर है गेंद बाज दूसरे से छकाया बल्ले बाज को इंडर स्टैंडी तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति बून बून से गागर भरता है सिंगल के साथ रनों में इजाफा ओवर की समा लेक्स स्पिनर को ठमाई गई है अब गेंड़ फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंद बाज की सटी गेंड डॉट गेंड तॉफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बाज को अच्छा प्रयास इस गूगली को ना पड़ पाएंगे ना जड़ पाएंगे गूगल करना पड़ेगा खिलने के लिए आते ही चौक का संदेश बिल्ड को लाउड एंड क्लियर बैटिंग होगी पॉजिटिव थोड़ा सा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का गिया है इस तरह शाथ प्रतीशत चौके को अपनी कमाल की फिल्डिंग के चलते रोका सेंसेशनल स्टाफ सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल पल्ले बास के पास नहीं था जवाब विचेतर अंदाज में लगाई डाइव लेकिन रोक लिया है विकेट की है तलाश और पिलो को दी गई है गेव क्या वो विकेट चटका पाएंगे बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की बाजुए खोल दी अंपायर ने वाइड का किया है इशारा गेंद को हलके से धकेला है मिड विकेट के वीजन में एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की टीम पर फ्लिपर डाली तेजी से अंदर बल्ले बास संकट में बढ़िया जज्जमेंट तेज रणिंग बढ़िया रंगबटोरा बल्ले बास होने हवा में थोड़ी तेज है फ्लिपर ये गेंग है चकित बल्ले बास इस बाल को रोपना मुश्किली नहीं ना मुंकिन हमेरे दोस्ते हवा में थोड़ी तेज है फ्लिपर ये गेंग है चकित बल्ले बास रॉक्ट की स्पीड से गई है गेंग ये फैंस तक अब जैदा नहीं होगी सिंगल से बात चीट छे जड़ दिया बल्ले बास ने दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस तो वो हो पाएगी आज चौक्ये के साथ ओवर समा बहुत ही महंगा ओवर लेकिन लगा ऐसे जैसे रन बड़े सस्ते में बट रहे हूँ हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खासपा ना पड़ पाए ना जड़ पाए समस्या गंभीर बल्ले बास के लिए सटीक ठो डिरेक्ट हेट बल्ले बास खत्रे में जबर्दस गुगली चकमा दिया बल्ले बास के बूम कमाल का शौर्ट और क्या थी खूब सुगत ये टाइमिंग शौकिंग इंपक्ट रॉकिंग आउटकम छेरा मिलेंगे यहां पर इस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर डिरेक्ट हेट मौप इस ठैका गेंद को स्टम्स की तरफ टरेक्ट हेट बढ़िया फील्ड टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो ये तो थोड़ी सी खराग सी गेंद लो बॉल का इशारा लेगी फ्री हेट एक महेंगी डिलिवरी दे कर गई है मुफ्ट की गेंद याने ये फ्री हेट मुफ्ट की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका चौका लगा नहीं पाए सटी गेंद डॉट गेंद मिश्रण का अच्छा प्रयोग गूगली का गया इस्तमाद फील्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रोग बल्लेबाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर अब अपने आगास से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हैं और वही कोशिश करेगा गेंद बास आखरी ओवर विकेट के साथ करना चाहेगा समय तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्लेबाज को अच्छा प्रयास बढ़िया गेंद कोई रन नहीं सूपब दूसरा सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद कोई रन नहीं हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अत्रिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खासबा मुश्किल से एक डेड़ स्टंप दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीक निशाना वासा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है तॉप स्पिन का किया है इस तमाद सटीक थ्रो डिरेक्ट हेट बल्ले बाज खत्रे में इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बल्ले बाज को हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बिट्वीन दविकेट्स फास अगेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमाद काटे का मुकाबला कमाल की जीत जीत के साथ चल पड़ा है इस टीम का अगे की तरफ कारणा इस के लाड़ी में कुछ खास बात है और आज प्रदेशन तो खेट टॉप क्लास था सूपर से भी ऊपर ना अधा मैच इनी के पास